हैलो गाइज!! वैलकम चॉम टू माइचैनल मोहीईकलासेज इस वीडियो में आज हम करेंगे N से सारे यीदियम् अप्रेजेज , और वह भी और कुषिक के साथ तो सारे कुषिक के आंसर , आ आप दीजेगा कमेंच बॉक्स में और हम इस सारे idioms and phrases को करेंगे ट्रिक के साथ और एक बात और हमने इससे पहले भी यू से सारे idioms and phrases कर चुके हैं So please guys go and watch it So करते हैं start So first लेखते हैं Null and Void उससे पहले friends आपको बता दे कि हम यह सारे idioms and phrases ऐसे याद करेंगे ऐसे लर्न करेंगे कि आपको पता भी नी चलेगा कि कब लर्न हो गए तो चलिए Null and Void Which means Ineffective or Invalid तो इससे हम याद करते हैं Null Null माने कुछ नहीं Shun Void means Shun ये भी Shun वो भी Shun फिर सो देखते हैं ये भी Shun वो भी Shun जब सारे Shun ही Shun तो क्या होगा Invalid question होगा बोलते हैं Shun Shun Invalid होता है Ineffective होता है तो हम इस तरीके से उसको Learn कर सकते हैं Null and Void Ineffective Invalid Next देखते हैं Next to Nothing Which means Almost Nothing इसको याद कर सकते हैं Next Next मतलब क्या होता है अगला दूसरा Nothing माने कुछ नहीं जब कुछ है ये नहीं सब कुछ खतम हो गया तो दूसरा या फिर अगला भी कुछ नहीं होगा सब कुछ खतम इसलिए हम बोल सकते हैं Almost Nothing कुछ भी नहीं बचा आप तो इसलिए Next to Nothing means Almost Nothing Next देखते हैं Neck and Crop Which means Completely इसको याद करेंगी Neck Neck माने Garden और Crop माने Cut करना होता है न कुछ तो याद करते हैं तो याद कर सकते हैं कि नेक पहले से ही क्रॉप है पहले से ही पूरी complete है नेक याद कर सकते हैं नेक एंट क्रॉप मेंस completely next देखते हैं no love lost which means इंटेंस डिसलाइफ अधिक घ्रणा इस प्यार करते हैं नो मने नहीं लव माने प्रेम लॉस्ट माने खो गया अरे भाई जब कुछ प्रेम बचाई नहीं है है नहीं लॉस्ट क्या होगा कुछ नहीं होगा इसली जब कोई प्यार कोई प्रेम कुछ भी नहीं रहा इसका मतलग इंटेंस डिसलाइफ हम आपसे बहुत घ्रणा करते हैं नो लोव लॉस्ट मीज इंटेंस डिसलाइफ तो नेक्स देखते हैं नेक्स देखते हैं निप इन दे बर्ड विच मीज कि आप दिए ऐस ते लिए तुझ तो अ तरिये वेड खेलिये दॉप दो दो दॉझ तॉट्टिक्ट कि तॉब मजद दॉब दॉझ तॉब टॉझ तॉझ तॉब टो दॉट्टिक्ट झाइए तॉटिक्ट्स कि निप निप माने वह होती है नो जो पैन की जो आंगे रहती है निप इन द बर्ड बर्ड माने कली जब कली निकली ही है आई है उसमें आपने उसको छेद कर दिया इसका मतलब वह तो खतम हो जाएगी हम इसको ऐसी आप कर सकते हैं तो डिस्ट्रोइ कि निप इन द बेरी बिगिनिंग शुरू होने से पहले हमने उसको डिस्ट्रोइ कर दिया खतम कर दिया तो बन गया निप इन द वर्ड means to destroy इन द वेरी बिगिनिंग नेक्स लेक्टें नॉट वर्ट वन्स सॉट मेंस कि नॉट मतलब नहीं वर्थ योग वन सौल आपने सुना भी होगा कि जिसका हम नमक खाते हैं उसका छेद नहीं करते हैं और जो छेद करता है उसी को हम भगा देते हैं नहीं करता है यहां पर कर लगा है नोट मतलब जो योग नहीं है जो डिजर्व नहीं करता इसका नोट वर्थ वन सौल तो फ्रेंज आज का होंबग आपको देंगे यह सारे वर्ट्स को आप लिखिये आप नोट कॉपी में और अच्छे सब्सकों लांड के जिए एक बार करते हैं स्टार्ट क्विज तो देखते हैं फर्स क्वेस्चिन आपके स्क्रीन पर नॉट वर्थ वन सौल्ट ऑप्शन एक्सिब्ली ऑप्शन बी नॉट डिजर्विंग ऑप्शन सी और वीक पॉइंट और ऑप्शन दी आउट ओफ ट्रवल इसका अंसर आप बताए इसका अंसर है नॉट डिजर्विंग नेक्स देखते हैं नो लव लॉस्ट ऑप्शन ए फ्लैट्रिंग वर्थ ऑप्शन बी तु वन स्लाइकिंग ऑप्शन सी नॉट इन यूजूल फॉर्म ऑप्शन टी इंटेंस डिसलाइफ तो इसका अंसर है इंटेंस डिसलाइफ नेक्स देखते हैं नेक्स्ट टू नथिंग ऑप्शन ए अल्मोस्ट नथिंग तू शो फॉल्स सौरो ऑप्शन सी तू एक्सराइज इंफ्रोएंस सीक्रेटली ऑप्शन डी तू रिवाइब फॉर्गोटन फ्वेरल तो इसका अंसर है अल्मोस्ट नथिंग नेक्स्ट गोशन देखते हैं नेक्स एंड फ्रॉब Option A completely, Option B to do wrong things first, Option C to pacify the matters, Option B repeatedly change one's attitude तो इसका answer है completely लिक्ते है next question निप in the bird, Option A anything that provokes, Option B to be helpful in need, Option C to destroy in the very beginning and Option D to show coordinates तो इसका answer है to destroy in the very beginning by friends